हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम क्या मिड डीटीएस का फर्स्ट पेपर का सॉल्यूशन करेंगे मैथ्स का, जिसमें टॉपिक है trigonometry, quadratic, sequence and series. तो फर्स्ट क्वेश्चन देखें आप। तो फर्स्ट क्वेश्चन में if cos two x plus two cos x is equal to one, then sine square x two minus cos square x, इसकी वैल्यू पूछी है किसके इक्वल आएगा। तो, तो देखें cos 2x को अपने क्या लिखते हैं यहाँ पे, तो two cos square x minus one plus two cos x is equal to one. Okay, तो अब इसमें देखो आपके पास में इसको इधर ले आए तो टू cos square x, इसमें से two cos square x plus two cos x और माइनस का टू इस फॉर्म में। तो अब आपके पास में इसमें क्या करेंगे अपने, तो टू कॉमन आ रहा है तो यहां से cos square x minus one plus cos x is equal to zero इस फॉर्म में आ गया। तो यहां से देखो मैं क्या करता हूं, cos x is equal to क्या लिख देता हूं, इसको दूसरी तरफ लेके जाएं तो क्या आएगा, साइन स्क्वायर एक्स आएगा। ठीक है, तो वन माइनस cos square x, तो cos x is equal to sine square x. तो अब अपने इसको देखें तो साइन स्क्वायर एक्स इसकी वैल्यू पूछी है आपको, ठीक है। तो अब इसमें क्या करेंगे, one minus one plus one minus cos square x, तो यहाँ पे इसको अपने साइन स्क्वायर एक्स, तो ये हो गया आपके पास में प्लस, इसको साइन स्क्वायर एक्स लिखेंगे तो साइन एक्स होल फोर इस फॉर्म में आ गया। तो sine square x is equal to we have here, इसको sine square x is equal to इसकी वैल्यू डालेंगे तो कॉस स्क्वायर एक्स आ जाएगा, तो sine square x plus cos square x, ठीक है, ये आपके पास में इट्स वैल्यू is one, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी आपके पास में वन, तो option is first, first is correct. Okay, next question, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है a man from the top of a hundred metres high towers sees a car moving towards the tower at an angle of depression 30 degree. After some time, the angle of depression becomes the 60 degree. The distance in meters traveled by the car during this time. तो कहता है 100 मीटर ऊंची एक इमारत है, बिल्डिंग है, तो उसके तरफ क्या एक आदमी क्या है उसकी तरफ आते हुए एक, एक कार को देखता है, जिसका क्या है आपके पास में एंगल ऑफ डिप्रेशन कितना दे रखा है उसका, 30 डिग्री दे रखा है। तो फिर, फिर बाद में कुछ समय बाद में उसका क्या है, angle of depression become the 60 degree. तो देखो ऐसा है, सो, ये पहले इसका जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है 30 डिग्री, तो ये एंगल भी कितना हुआ 30 डिग्री, क्लियर है। अब इसकी हाइट कितनी है, हाइट क्या है इसकी 100 metre. So after some time, कुछ समय बाद में जो उसका एंगल ऑफ डिप्रेशन है कार का, ठीक है, तो ये कार है जैसे यहाँ पे इसकी कार, इसका फिर आगे इसका आफ्टर सम टाइम इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन क्या है, इसका अवनमन कोण कितना हो जाता है, 60 डिग्री हो जाता है। तो जैसे देखो ए बी, तो ये आपके पास में ये 60 डिग्री हो गया, ठीक है। कुछ समय बाद में अपने को पूछा है इसने सी डी निकालना है, तो सी डी कहता how much distance travelled by the car during this time, कहता है इतने समय में ये कितना डिस्टेंस कवर करती है कार। तो देखो अपने पास में अगर इसमें अपने कॉट, कॉट वाला फार्मूला लगाते हैं तो देखो ये आपके पास में क्या आएगा 100, B D is equal to be है 100 कॉट 30, 100 कॉट 30, क्लियर है। So B C is equal to be है B C that is 100 cot 60, ठीक है। तो हम B C, C D is equal to क्या होगा, इन दोनों का डिस्टेंस आ जाएगा, मतलब ये डिफरेंस आ जाएगा, C D will be equal to the difference of these two. तो आपके पास में 100 कॉट 30 माइनस कॉट 60, तो यहाँ पे आप इसकी वैल्यू डालो, ठीक है, कॉट 30 की और कॉट 60 की, तो ये आपके पास में यहाँ पे root three minus one upon root three ये आ जाएगा। तो आंसर क्या मिलेगा आपको यहाँ पे 100 into two upon root three. So answer क्या मिला आपको 200, फिर इसको रूट थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लो तो 200 root three upon three. So answer to this question is we have second option. तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपके पास में the value of, इसकी वैल्यू पूछा है, तो sigma m is equal to 1 से 45 sine m degree upon sigma m varies from 1 to 44 sine m degree. तो ये एक तरीके से सीरीज है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन के लिए देखो तो ऊपर क्या आएगा आपके पास में sine 1 degree, sine 2 degree, sine 44 degree, तो अपॉन में यहाँ पे साइन, फिर कॉस 1 डिग्री, फिर कॉस 2 डिग्री, तो इसका सिग्मा है ना, तो प्लस लास्ट में क्या आएगा आपके पास में कॉस 44 डिग्री।
ओके, अब अपने पास में इसका फार्मूला लगाएंगे अपने, देखो सीरीज का फार्मूला होता है इसमें, तो sine A plus N minus one into H upon two, फिर sine N H upon two upon sine H upon two. तो यहाँ पे देखो डिफरेंस कितना है, वन डिग्री का है। तो बेटा इसमें आपके पास में फार्मूला क्या लगेगा, तो sine first angle, first angle कितना वन है, ठीक है, कितने टर्म्स है यहाँ पे फोर्टी फोर, तो फोर्टी फोर माइनस वन, तो फोर्टी फोर माइनस वन, क्लियर है। सो डिफरेंस कितना है वन का, तो यहाँ पे आएगा अपॉन में टू। ओके, तो अब इधर नेक्स्ट फिर आपके पास में तो साइन वन अपॉन टू, तो डिफरेंस कितना आपके पास में यहाँ पे वन का है, इंटू एन, एन कितने, कितने टर्म्स हैं आपके पास में यहाँ पे फोर्टी फोर, तो ये फोर्टी फोर यहाँ पे। ओके, तो सिमिलरली यहाँ पे नीचे क्या आएगा आपके पास में साइन वन अपॉन टू, तो अपॉन में फिर ऐसे फिर किसका यहाँ पे देखो सिर्फ कॉस लग जाएगा, cos one plus forty four minus one, one upon two. Okay, तो sine forty four upon two upon में साइन वन अपॉन टू, ये कैंसिल हो जाएगा, ये वाला इससे कैंसिल हो जाएगा। अगर अपने इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखो अब आपके पास में ये कितना बनेगा आपके पास में one plus forty three upon two, तो sine forty five upon two upon cos forty five upon, तो sine forty five upon two upon cos forty five upon two. Okay, so this is tan twenty two and half degree, ठीक है, तो टेन ट्वेंटी टू हाफ डिग्री हो गया, क्लियर है। तो इसकी वैल्यू कितनी होती है आपके पास है root two minus one. Okay, तो answer to this question is root two minus one, तो first option. Okay, next question, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखो, if sine square two x plus sine four sine x whole raise power four minus four sine square x cos square x upon four minus sine square two x minus four sine square x is equal to one upon nine. तो सिमिलरली उधर ऐसा ही है, अब x की वैल्यू कहां से कहां तक दौड़ रही है, जीरो से पाई में दौड़ रही है, ठीक है। तो इसका आपको पूछा है भी x की वैल्यू बताने भी x की वैल्यू क्या होगी जो इसको सेटिस्फाई करे। तो देखो बेटा इसमें आप पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो इसको मैं साइन स्क्वायर टू एक्स को क्या लिखूंगा यहाँ पे two sine x cos x, तो वो बन जाएगा आपके पास में four sine square x cos square x, ये बनेगा साइन टू एक्स का फार्मूला लगा दिया, two sine x cos x, इसका होल स्क्वायर है। तो सिमिलरली यहाँ पे क्या है फोर साइन फोर एक्स, तो minus four sine square x cos square x upon में यहाँ पे फोर माइनस, तो इसको सिंप्लीफाई कर लें फिर इसमें भी देखो आपके पास में क्या आएगा four sine square x cos square x, okay, minus four sine square x, इस फॉर्म में आ गया। तो ये वाला पार्ट इसमें कैंसिल हो गया। अब इसको फिर आगे और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो तो इसमें से देखो आपके पास में कॉमन क्या है, यहाँ पे फोर कॉमन है, तो फोर साइन अपॉन में यहाँ से फोर कॉमन है तो क्या लिखेंगे, four one minus sine square x, तो one minus sine square x को क्या लिखोगे, कोस स्क्वायर एक्स, तो फोर कोस स्क्वायर एक्स, ठीक है। यहाँ से फोर कॉमन है ना, फोर कॉमन है तो यहाँ से फोर कॉमन निकाल लोगे तो one minus sine square x, तो that is cos square x minus four sine square x cos square x equal to किसके बराबर में किसके चल रहा है, वन अपॉन नाइन के, ओके। तो अब आपके पास में इसमें से देखो कोस स्क्वायर एक्स कॉमन निकालोगे फोर कोस स्क्वायर एक्स, तो four cos square x common निकालोगे तो one minus sine square x आएगा। तो एक्चुअल में इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास में फोर साइन अपॉन में क्या आ जाएगा, फोर, यहाँ से four sine four cos square x common निकालोगे तो one minus sine square x आ जाएगा, ओके। तो ये कैंसिल यहाँ से वन अपॉन नाइन, तो क्या आ रहा है आपके पास में tan one upon nine, tan x whole power, तो tan x is equal to क्या क्या बनेगा आपके पास में, plus minus one upon root three, ठीक है। तो x is equal to एक तो आपके पास में देखो वन अपॉन रूट थ्री पे निकालेंगे तो क्या आएगा आपके पास में, एक तो पाई बाई सिक्स आएगा, पाई बाई सिक्स, और you can say, तो इसमें देखो आपके पास में सेवन पाई बाई सिक्स भी बनता है, सेवन पाई बाई सिक्स किसके लिए, वन अपॉन रूट थ्री के लिए, और minus one upon root three के लिए बनेगा आपके पास में, तो x is equal to क्या बनेगा, five pi by six, five pi by six, यानी फाइव पाई बाई सिक्स, ठीक है। तो ये फाइव पाई बाई सिक्स है, ओके। तो यहाँ पे देखो कौन सा ऑप्शन आपके पास में आ रहा है, तो इसमें पाई बाई सिक्स नहीं है, टू पाई बाई थ्री नहीं आ रहा, तो फाइव पाई बाई सिक्स है, the option is to this question is fourth one. तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, root three sine x minus cos x is equal to minimum of this two, इनमें से मिनिमम आपको बताना है, ठीक है। तो अब इसमें देखो अगर अपने इन तीनों में से मिनिमम देखो क्या आएगा, ई स्क्वायर क्या होगा आपके पास में फोर पॉइंट समथिंग बन जाएगा, तो alpha square minus four alpha plus seven, इसका डी क्या आपके पास में लेस देन जीरो है, तो इसका अपने अगर मिनिमम वैल्यू निकालें तो इसकी मिनिमम वैल्यू की बात करें alpha square minus four alpha plus seven, इसका डी लेस देन जीरो है, तो इसका मिनिमम क्या आ रहा है आपके पास में four A C minus B square upon four A, वो वाला फार्मूला लगाएंगे तो क्या आएगा फोर ए, ए तो वन है इसमें, सी कितना है सेवन माइनस तो सिक्सटीन अपॉन that is four, तो ये आपके पास में twenty eight minus sixteen that is twelve, तो ट्वेल्व अपॉन फोर that three, तो इसकी मिनिमम वैल्यू आपके पास में थ्री हो गई, तो तीनों में से मिनिमम क्या है टू है, तो यहां पर ये किसके इक्वल रखा जाएगा root three sine x minus cos x is equal to two. तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो देखो आपके पास में root three upon two sine x minus one upon two cos x is equal to one. Okay, तो यहाँ पे साइन का फार्मूला बनाएगा, तो साइन का फार्मूला देखो आपके पास में क्या आता है, sine x minus pi by six is equal to one. Okay, तो साइन वन कहाँ पे होता है आपके पास में, इसका क्या बनेगा आपके पास में, अगर जनरल फार्मूला देखें तो साइन पाई बाई टू होता है, तो साइन पाई बाई टू, तो इसका फार्मूला क्या बना, जनरल फार्मूला आपके पास में x minus pi by six, तो two n pi plus pi by two. Okay, अब ये इस तरीके से मैंने इसका सॉल्यूशन लिखा। तो अब आपके पास में इसमें देखो पाई बाई सिक्स को उधर ले जाओगे तो कितना बना x, x is equal to two n pi plus two pi by three. ठीक है, तो pi by two plus pi by six कितना हो गया, टू पाई बाई थ्री हो गया। तो x is equal to two n pi plus two pi by three. So answer to this question is the second one. Okay, next question. तो एक्चुअल में देखो स्टूडेंट इसमें ऐसा भी देख के रख के कर सकता है, मतलब आपको ये जनरल सॉल्यूशन भी आपको निकालना आना चाहिए बेटा। तो इसमें आप क्या एन की वैल्यू जैसे जीरो वन रखकर आप चेक कर सकते हो भी कौन सा सेटिस्फाई करता है इक्वेशन को। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो if x is the positive root of this equation, x क्या है इसका पॉजिटिव रूट है इक्वेशन का, ठीक है। तो अब इसमें देखो तो sine x plus cos x, तो two root two sine x cos x. अगर ऐसी इक्वेशन होती है तो हम ऐसी इक्वेशन में साइन एक्स, देखो इसमें two sine x cos x भी दे रखा है, तो sine x plus cos x भी दे रखा है, तो हम sine x plus cos x को टी पुट करेंगे इसमें, उसको सिंप्लीफाई करने के लिए। तो इसमें देखो साइन एक्स सॉल्यूशन, तो sine x plus cos x इसको टी पुट करेंगे तो स्क्वेयरिंग करेंगे तो क्या आएगा आपके पास में two sine x cos x, ठीक है। तो इधर वन आ जाएगा टी स्क्वायर माइनस वन इस फॉर्म में। तो sine x two sine x cos x की वैल्यू कितनी है आपके पास में यहाँ पे टी स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ पे टी माइनस रूट टू, तो t square minus one equal to zero. Okay, तो अब इसके फैक्टर देख लेंगे अपने, उसको दूसरी तरफ ले जाओ, root two t square minus का टी हो जाएगा और इधर प्लस का कितना हुआ ये आपके पास में उस दूसरी तरफ जब ले जाएंगे तो माइनस का रूट टू रहेगा। अब इसके फैक्टर देखो आपके पास में root two t square minus two t plus t, okay, इस तरीके का आ गया। तो अब अपने को देखो यहाँ पे इसमें बोला है कि भाई x is the positive root of equation, तो पॉजिटिव रूट आना चाहिए। तो इसमें देखो आपके पास में t की वैल्यू क्या आ गई, एक तो रूट टू आ गई, ठीक है, तो रूट टू मिलेगा, और एक आपके पास में t की value minus one upon root two, minus one upon root two. तो अब देखो यहाँ से आपके पास में पॉजिटिव वैल्यू मिल रही है, तो टी की वैल्यू क्या है आपके पास में, sine x plus cos x, so root two, इसको रूट टू को इधर लाएँगे तो आपके पास में one upon root two sine x, one upon root two cos x, ठीक है, वन। तो ये यहाँ पे आपके पास में साइन एक्स प्लस किसका फार्मूला बन गया, साइन कोस का बना लो, cos x minus pi by four, ठीक है। तो इधर कोस जीरो आ गया, कोस जीरो, तो इसमें फार्मूला लगेगा x minus pi by four, तो ये आपके पास में टू एन पाई, ठीक है। तो ये पॉजिटिव एंगल देगा आपको, तो उसमें आपको नेगेटिव, इधर देखो आपके पास में क्या आया सॉल्यूशन इसका, two n pi plus pi by four, ठीक है। तो ये आपके पास में, तो नेगेटिव तो तभी मिलेगा जब दोनों में से कोई क्या एक आपके पास में क्या आएगा, तो नेगेटिव मिलेगा, तो मतलब कौन से क्वाड्रेंट में वो नेगेटिव बन रहा है। तो अपने को एंगल अपने को चाहिए क्या, कौन सा आपके पास में पॉजिटिव चाहिए। तो इसमें आंसर क्या बना, answer to this question is first one, okay. तो ये आपके पास में इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन सेवंथ, सेवंथ देखो, तो सेवंथ क्वेश्चन में क्या है, the number of values of t for which the the equation has the solution, ठीक है। तो इसके लिए क्या नंबर ऑफ सॉल्यूशंस बताने हैं। अब अपने को पता है, देखो इसमें देखो आपके पास में लेफ्ट हैंड साइड में क्या sine t raise power four है, और इधर क्या आपके पास में tan t raise power four one plus है, तो इसकी वैल्यू है ना जो राइट हैंड साइड की जो वैल्यू है that will always be greater than equal to one रहेगी, ठीक है। तो अब अपने को देखो यहाँ पे इसका सॉल्यूशन अपने को कितने सॉल्यूशन मिलेंगे आपको ये पता होना चाहिए। अब इसमें तो टी की वैल्यूज बतानी है आपको, तो आंसर देखो इसमें सॉल्यूशन, तो ये पॉसिबल तो तभी होगा ना आपके पास में सॉल्यूशन इसका sine t raise power four तो is equal to one plus tan t raise power four. अगर टी की वैल्यू इसमें देखो मैं क्या करूँगा इसमें, तो इनके नंबर ऑफ वैल्यू जो बतानी है भाई कितनी वैल्यूज होंगी आपके पास में, तो टी की वैल्यू जब आप इसमें क्या डालोगे, देखो जीरो रखते हो, टी की value zero pi two pi, इधर राइट हैंड साइड तो आपके पास में वन आएगी पर लेफ्ट हैंड साइड आपके पास में जीरो होगी, तो तो तभी पॉसिबल होगा, नहीं तो अदरवाइज टी की सभी वैल्यूज के लिए राइट हैंड साइड क्या होगी, greater than equal to one होगी, तो अपने को ग्रेटर देन वन होगी, तो अपने को ग्रेटर देन वन तो चाहिए नहीं, तो इधर ये वाली वैल्यू क्या आएगी, sine t less than equal to one, और राइट हैंड साइड आपके पास में क्या है, right hand side भी है ग्रेटर देन इक्वल टू वन, तो वन तो तभी पॉसिबल होगा जब आपके पास में जब टी की वैल्यू क्या होगी zero pi two pi three pi four pi, जब टी की वैल्यू जब जीरो पाई फोर पाई रखेंगे तो इधर लेफ्ट हैंड साइड क्या हो जाएगी जीरो, तो अपने पास में कोई टी की ऐसी वैल्यू नहीं मिलेगी जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करे। तो आंसर क्या होगा, answer to this question is zero. तो there is no values of t which satisfy this equation. Next question, अच्छा बेटा, अब इसमें देखो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस पूछे हैं इस क्वेश्चन के, तो ऐसे इसमें देखो, इसमें नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछे हैं, तो किसके सॉल्यूशन निकालने के लिए पहले क्या करोगे, अपने इसको टेन में बदलने, तो मैं इसको लेफ्ट राइट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में ले आता हूं, tan five pi cos theta, तो cot five pi sine theta इस फॉर्म में। अब इसको मैंने टेन में बदल दिया, tan pi by two minus five pi sine theta, okay, तो इस फॉर्म में। अब देखो आपको पता है tan theta is equal to tan alpha, tan theta is equal to tan alpha, तो theta is equal to n pi plus alpha ये होता है। तो ये आपके पास में अल्फा हो गया, ये थीटा हो गया बेटा। इसमें जनरल फार्मूला लगेगा तो फाइव पाई कॉस थीटा, तो this is n pi plus pi by two minus five pi sine theta, ठीक है। इसको आप इधर सिंप्लीफाई करेंगे तो देखो आपके पास में cos theta plus sine theta, ठीक है, this will be equal to two n plus one into pi by ten, ऐसा आ गया, ठीक है। तो पाई से पाई भी कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि इधर पाई भी आएगा तो पाई भी कैंसिल कर दो, ये पाई कैंसिल। अब मैं इसको देखो किसमें बदल लेता हूँ, कॉस में बदल लेता हूँ, तो cos one upon root two से दोनों तरफ क्या मल्टीप्लाई कर दें, तो यहाँ पे आपके पास में cos theta minus pi by four आ जाएगा, और इधर बेटा आपके पास में two n plus one upon tan root two. Actual में अगर आप इसको देखें तो ये कितना बनता है, फोर्टीन पॉइंट कुछ बन रहा है ना, फोर्टीन पॉइंट वन फोर ऐसा आएगा, two n plus one upon fourteen point one four ऐसा है। तो अपने को देखो, अब आपको ये तो पता है बेटा कॉस की वैल्यू क्या है, माइनस वन और वन के बीच में रहती है, तो ये वैल्यू आपके पास में एन की वैल्यू कहां से कहां तक रखोगे आप। जैसे देखो अगर मैं एन की वैल्यू माइनस सेवन रखता हूं तो this will be here minus thirteen, तो वो चलेगा क्योंकि that is minus one से थोड़ा सा बड़ी हो जाएगी। अपने माइनस का एट नहीं डाल सकते तो माइनस का फिफ्टीन आएगा, that is less than minus one, तो वो नहीं लेंगे। तो एन की वैल्यू देखो आपके पास में क्या आ रही है यहाँ पे, minus seven minus six minus five minus four minus three minus two minus one zero one two three four five six seven नहीं रख सकते अपने, क्योंकि सेवन जब रखोगे तो ये वन पॉइंट कुछ वन से ज्यादा हो जाएगी ना। अब ये एन की अपने के पास में कितनी वैल्यूज है, तो सेवन वो हो गई, सेवन वो हो गई, फोर्टीन हो गई। एन की सभी वैल्यूज के corresponding for each value of n there will be two angles. तो एन की सभी वैल्यूज के कोरस्पॉन्डिंग आपको क्या मिलेंगे, दो एंगल्स मिलेंगे, किसमें, जीरो से टू पाई में। अगर मैं एन की वैल्यू जैसे देखो यहाँ पे आपको जीरो रखता हूं तो बेटा आपको पता होना चाहिए one upon fourteen point one four first quadrant में भी होता है, फोर्थ में भी होता है, तो वन के कोरस्पॉन्डिंग मिलेंगी आपको दो वैल्यूज। फिर ऐसे ही आपके पास में टू डालोगे, माइनस वन डालोगे, माइनस वन डाला तो minus one upon fourteen point one four, देखो आपको पता होना चाहिए सेकंड और थर्ड क्वाड्रेंट में आपको दो वैल्यू मिलेंगी इसकी, नेगेटिव होता है। तो for each value of n there are two values of theta. Okay, तो कितने सॉल्यूशन हुए, नंबर ऑफ सॉल्यूशन है 28, तो यहाँ पे 28 इसके सॉल्यूशंस हो गए। तो answer to this question is fourth one. Next question, इसमें देखो under root cos two x under root one plus sine two x, तो two under root sine x plus cos x. Okay, तो इस क्वेश्चन को देखें बेटा, यहाँ पे मैं इसका cos 2x का फार्मूला लगाऊंगा, ठीक है। तो क्या आएगा, cos square x minus sine square x under root में, तो इसको अपने लिखेंगे sine x plus cos x whole square इस फॉर्म में, ठीक है। इसको अपने इधर ले आते हैं, रूट क्या आएगा आपके पास में, two root sine x plus cos x. Okay, तो अब इसके आपने फैक्टर किए तो आपके पास में क्या आ रहा है, under root sine x plus cos x, सब में से कॉमन आ रहा है ना, तो इसमें से कॉमन निकाल दिया आपने sine x plus cos x under root में। ओके, तो यहां क्या रह गया आपके पास में, cos x minus sine x plus इधर क्या रहा आपके पास में, तो under root sine x plus cos x ये रह गया, ठीक है, minus two equal to zero. Okay, अब इसका ये जीरो नहीं हो सकता आपके पास में, इसकी वैल्यू आपके पास में कभी भी दो के इक्वल नहीं आएगी। ओके, तो ये जीरो होगा तो आपके पास में क्या आएगा, sine x plus cos x equal to zero, ठीक है, रूट हट जाएगा। So option to this question is first one. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो sum of the roots of the equation cos 4t plus six is equal to seven cos two t, ठीक है, किस इसके क्या है, इस इक्वेशन के सभी सॉल्यूशंस का सम बताना है, किस इंटरवल में, जीरो से 314, तो ये रेडियन में है बेटा, ठीक है ना, तो ये सारा रेडियन में है, तो ये इसके इक्वल बता रहा है। तो देखो अपने पहले उसको सॉल्व करें इक्वेशन को, cos 40 plus six seven cos two t, तो मैं यहाँ पे इसका फार्मूला लगाऊंगा। देखो इसमें क्या आएगा, two cos square two t, two cos square two t minus one हो जाएगा, तो ये माइनस का seven cos two t plus का फाइव इस फॉर्म में आएगा। ओके, अब इसके फैक्टर करेंगे तो अपने पास में देखो cos 2t क्या आएगा आपके पास में, two cos square two t minus five cos two t minus cos two t plus five, ठीक है। तो cos 2t की वैल्यू अपने पास में यहाँ पे क्या आएगी, cos 2t zero, मतलब cos 2t is equal to one, sorry cos 2t one आएगा। अरे एक क्या आएगा आपके पास में, cos 2t तो यहाँ से तो cos 2t यहाँ पे आपके पास में कितना आएगा, ये 2 यहाँ पे तो 5.2, ये पॉसिबल नहीं है, इसको छोड़ो। तो अब अपने पास में देखो 2t की वैल्यू ये कहाँ कहाँ पे 1 होता है, 0, 2 पाई, 4 पाई, लास्ट में आपको देखो कहाँ तक लेना है, इसमें 198 पाई तक लेना है, 198 पाई, ठीक है, ओके। 199 पाई तक नहीं लेना, क्योंकि 198 पाई पे आपके पास में इसको t से फिर अपने वैल्यू डिवाइड करेंगे तो भी है भी है, तो 0 पाई, 2 पाई, 3 पाई, तो ये ऐसे कंटिन्यू करेंगे अपने पास में 99 पाई। इनका सबका सम पूछा है, तो सम क्या आ रहा है आपके पास में, इनका सबका सम क्या लेंगे, pi common, 1 plus 2 plus 3, 99, okay. तो ये किसके बराबर आया आपके पास में, कितने टर्म्स है ये, 99 है, तो 99, तो 1 प्लस 99 अपॉन 2, तो ये आपके पास में किस फॉर्म में बन गया ये, तो यहाँ पे 100 आएगा, तो 990 इंटू 5 पाई। तो यहाँ पे लेमडा की वैल्यू पूछी है आपको, लेमडा की वैल्यू कितनी आई, 5। Answer to this question is fourth one. Okay, next, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास में, 1 plus sine cube x plus cos cube x is equal to three upon two sine two x, तो एक्स की वैल्यू पूछी है आपको ना, तो देखो अब इसमें कैसे किस तरीके से, अगर अपने देखो इसमें 1 plus sine two x sine cube x plus cos cube x, इसमें मैं साइन टू एक्स का फार्मूला लगा देता हूँ, two sine x cos x, वो 2 से 2 कटेगा, minus three sine x cos x, ठीक है ये। और एक्चुअल में देखें इसको तो देखो ये किसके बराबर है आपके पास में, इस फॉर्म में है ना, तो ये minus three sine x cos x और 1, ठीक है, इक्वल टू 0। तो देखो यहाँ पे a cube plus b cube plus c cube minus three a b c का फार्मूला लगेगा, उसके फैक्टर क्या होते हैं आपके पास में, तो sine x plus cos x plus 1, इधर sine square x plus cos square x plus 1 minus sine x cos x minus cos x minus sine x, okay. ये कभी भी आपका जीरो नहीं होगा, this will never be equal to zero. तो इसको देखो आपको पता है a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a, वो तभी आपके पास में जीरो होता है जब आपके पास में सभी टर्म्स इक्वल हो जाएं। तो सभी एक साथ तो देखो sine x is equal to cos x is equal to 1 आपस में बराबर तो नहीं हो सकते, ठीक है। तो क्योंकि अगर sine x is equal to cos x करोगे तो x is equal to pi by four आएगा, तो वो फिर 1 के इक्वल नहीं होगा, तो this will never be equal to zero, ये कभी जीरो नहीं होगा। तो फिर आपके पास में sine x plus cos x, तो sine x plus cos x इक्वल टू क्या आ रहा है, वन आ रहा है, ठीक है। अब इसमें देखो आप इसमें रूट टू से minus one, sorry minus one आ रहा है ना, तो अब इसमें क्या करोगे आप, फार्मूला बना लो, तो क्या आएगा cos x minus pi by four, ठीक है, और इधर क्या आएगा minus one upon root two, ये इस फॉर्म में रूट टू से डिवाइड कर लिया ना, तो अब इसमें देखो आपके पास में कहाँ पे होता है ये minus one upon root two, तो ये थ्री पाई बाई फोर पे होता है, तो क्या आएगा cos x minus pi by four और cos three pi by four, ठीक है, इस फॉर्म में। तो अब इसका आपने फार्मूला लगा लेते हैं आगे, तो क्या आएगा x minus pi by four two n pi plus minus three pi by four, okay. जब आप प्लस का लोगे तो आपके पास में पाई बनेगा, two n pi plus pi, अगर जब माइनस का लेंगे तो आपके पास में क्या आ जाएगा, यहाँ पे माइनस का पाई बाई टू आ जाएगा। तो देखो option to this question is the second one, तो सेकंड वन बन रहा है ना, तो देखो यहाँ पे प्लस का लेंगे तो क्या आएगा three pi by four plus pi by four pi, तो ये वाला ऑप्शन हो गया सेकंड वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन में देखो root three cos x minus sine x is greater than equal to two, तो जीरो से फोर पाई में पूछ रहा है। तो देखो बेटा इसमें इस क्वेश्चन के लिए इनइक्वलिटी आ गई, इनइक्वलिटी है ये, ठीक है, greater than equal to two, तो मैं टू को क्या करता हूं इसके नीचे इधर ले आते हैं। देखो क्या आता है आपके पास में root three cos x minus one upon two sine x, ठीक है, तो इधर greater than equal to one, तो मैं इसमें साइन ए माइनस बी का फार्मूला बना लेता हूं ना। तो देखो इसमें मॉडुलस है, आगे पीछे लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखो इसको मैं ऐसे लिख देता हूं sine x cos pi by three minus cos x sine pi by three, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसमें, हो गया। तो अब इसमें ये किसका फार्मूला बन गया, sine x minus pi by three modulus greater than equal to one. अब आपको पता है साइन की वैल्यू वन से बड़ी तो होती नहीं है, तो यहां से फिर आप क्या करोगे, इसमें इक्वल टू ले लेना है बेटा x minus pi by three, ठीक है, इक्वल टू वन। तो ये किसके इक्वल आ गया आपके पास में, sine x minus pi by three plus minus one, ठीक है। अब आपके पास में जब <clears throat> कहां से कहां तक कह रहा है, जीरो से फोर पाई में कह रहा है, तो अब अपने को पता है, अब इसमें मैं पाई बाई टू लगाऊंगा, ठीक है, इसमें दो तरीके से लिखेंगे ना, तो आपको पता है प्लस माइनस, देखो आपको पता है साइन, इसको मैं थीटा लेट कर लेता हूं सपोज करो, तो एंगल तो आपका कहाँ रहेगा, चाहे प्लस का वन लो चाहे माइनस का one low, that will be in this angle, तो इसमें इसी एंगल में आएगा आपके पास में। तो अगर मैं इसको अलग अलग करके देखूं तो इसमें क्या है, आप sine x minus pi by three one, तो आपको पता है इसको अपने ऐसे लिख सकते हैं x minus pi by three two n pi plus pi by two, ये यहां से, तो ये कितना बना आपके पास में x minus pi by three, इसको आपने यहां से मैं क्या करूंगा ये, तो x is equal to two n pi और इधर <clears throat> पाई बाई टू और प्लस पाई बाई थ्री, ठीक है। तो आप इसमें देखो जब वन डालोगे ना, जीरो डालो पहले तो जीरो, तो जीरो पे डालोगे एक सॉल्यूशन मिलेगा, वन रखोगे तो भी मिलेगा आपको, दो सॉल्यूशन मिलेंगे। तो सिमिलरली उसके कॉरस्पॉन्डिंग भी आपको दो सॉल्यूशन मिलेंगे। तो how many solutions you will have, four. तो, तो नेगेटिव वाले में लोगे तो यहाँ पे क्या है, two n pi minus pi by two आएगा, ठीक है। उसमें फिर आप वन डालोगे पहले, फिर टू डालोगे, क्योंकि वो माइनस में रहेगा ना, तो आपको फिर आपके पास में दो सॉल्यूशन फिर मिलेंगे। तो number of solution will be here four. Okay, next question. अब इसमें देखो a belongs to क्या है बेटा, माइनस वन से वन है। So then roots of the quadratic equation, तो इस समीकरण के क्या है, मूल क्या होंगे, भी ऐसे मूल क्या होंगे। तो सिंपल आपको क्या करना है, इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालना है। तो किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स की जो नेचर देखते हैं तो वो अपने क्या है उसका डी फाइंड आउट करेंगे। तो डिस्क्रिमिनेंट देखो क्या आएगा इसका, d is equal to, वहां से आपको आइडिया हो जाएगा भी कि इसके रूट्स कैसे होंगे। तो a square minus four a minus one under one minus a square, okay. तो ए स्क्वायर तो फोर, ये प्लस का हो गया वन माइनस ए, अंडर में वन माइनस ए स्क्वायर। तो अब देखो अगर इसमें अगर थोड़ा सा इसको ऑब्जर्व करें बेटा, तो आपके पास में क्या आ रहा है, ये वैल्यू पॉजिटिव रहेगी, ये भी पॉजिटिव रहेगी, positive this is greater than zero. तो अगर d greater than zero आता है तो roots of the quadratic equation will be real and distinct, okay, equal नहीं होंगे। तो answer to this question is first one. Next question, तो इस क्वेश्चन में देखो अल्फा बीटा क्या है, are the roots of the quadratic equation. ये द्विघात समीकरण के मूल आपके पास में ये दिए हुए बेटा, इस समीकरण के मूल क्या अल्फा बीटा है। तो आपको इसकी वैल्यू पूछी है, वेरी सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। तो <clears throat> देखो अब आपको पता है उसके रूट्स क्या है इक्वेशन के, अल्फा बीटा है, ठीक है। तो सम ऑफ द रूट्स आपको पता है क्या होगा, तो अल्फा इसको सेटिस्फाई करेगा ना, a alpha square plus b alpha plus c, तो a alpha square plus b alpha is equal to क्या आएगा, माइनस सी। तो ये वैल्यू को मैं यूज करूंगा। इधर आओ आप इसमें इस रिलेशन को देखो, तो यहां से अगर अपने इस रिलेशन को देखें तो यहां से a alpha raise power six plus b alpha raise power five में यहां से क्या कॉमन निकाल लेता हूं, alpha raise power four common निकाल लेता हूं, अल्फा रेज पावर फोर। तो अंदर क्या बचा आपके पास में, a alpha square plus b alpha. तो सिमिलरली जो आपके पास में इधर वाला है ना, उसमें से भी आप क्या करोगे, बीटा की पावर फोर कॉमन निकालो, तो बीटा रेज पावर फोर, तो क्या आ रहा है, a beta square plus b beta, ठीक है, अपॉन में Alpha raised to four plus beta raised to four. तो इसकी वैल्यू क्या है आपके पास है, माइनस सी, माइनस सी, इसकी वैल्यू भी माइनस सी है, तो मैं माइनस सी इसमें से कॉमन निकलेगा ना, तो minus c alpha raised to four minus c beta raised to four upon alpha raised to four plus beta raised to four, ऐसा हो गया बेटा। तो माइनस सी कॉमन आएगा तो आंसर क्या आ गया इसमें से, माइनस सी, बाकी का वो कैंसिल हो जाएगा। Answer to this question is minus c. Okay, next question. अब इसमें देखो बेटा आपके पास में क्या है, अल्फा बीटा गामा इस इक्वेशन के रूट्स हैं, ठीक है। तो फिर इसकी वैल्यू पूछा है alpha plus beta whole cube plus beta plus gamma whole cube plus gamma plus alpha whole cube, इसकी वैल्यू पूछा है, ठीक है ना। तो अब आपके पास में देखो इसके रूट्स आपके पास में अल्फा बीटा गामा है, अल्फा बीटा गामा, ठीक है। तो आपको पता है सम ऑफ द रूट्स क्या होगा, यहाँ पे जीरो, क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर का टर्म ही नहीं है। अच्छा, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या हुआ, सो माइनस क्या आ रहा है, टू अपॉन एट। इसको अगर अपने डिवाइड करते हैं तो देखो आपके पास में किस फॉर्म में मिलेगा ये, तो ये इसको डिवाइड करें तो माइनस का कितना जा रहा है ये दो, ठीक है। फिर वो आपके पास में eighteen sixteen four five one ये आ रहा है। ये मैंने अल्फा बीटा गामा की वैल्यू निकाल ली। अब आपको पता है ना, देखो इसमें मैं alpha plus beta whole cube, beta plus gamma whole cube और gamma plus alpha whole cube, इसमें वैल्यू डालेंगे तो ये कितना आ गया आपके पास में, गामा क्यूब माइनस का गामा क्यूब प्लस और इधर अल्फा क्यूब, इधर बीटा क्यूब हो गया। अब अपने को पता है alpha plus beta plus gamma is equal to zero होता है। जब alpha plus beta plus gamma is equal to zero होता है, you know alpha cube plus beta cube plus gamma cube will be equal to three alpha beta gamma. तो ये आपके पास में किसके इक्वल आ जाएगा, minus three alpha beta gamma. Okay, तो यहां पर आपके इसकी वैल्यू डालनी है, तो that will be here three minus into minus two fifty one, ये कितना आ गया सेवन फाइव थ्री। तो answer to this question is first one. The next question, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो if x is real then maximum value, इसकी मैक्सिमम वैल्यू पूछी है बेटा। तो यदि x वास्तविक है तो इसका आपको अधिकतम मान बताना है। तो वेरी सिंपल क्वेश्चन, इसको y के इक्वल रख लो, तो y के इक्वल रखकर three x square plus nine x plus क्या करूंगा मैं इसमें टेन या सेवन प्लस टेन कर दो ऐसे, ठीक है, upon three x square plus nine x plus seven. तो इतना इतना पार्ट है ना, ये जो इतना इतना पार्ट है सेम है इसमें, तो इसको आप क्या करोगे one plus ten upon three x square plus nine x plus seven, ठीक है, ये ऐसा हो गया। तो वन प्लस टेन अपॉन, अब ये इसका डी है ना लेस देन जीरो है, तो देखो इसका डी आपके पास में लेस देन जीरो आ रहा है, कैसे, अगर आप देखते हो 84 क्या आ रहा है, 81 माइनस 84 आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, तो ये इसका ग्राफ जो ऊपर ही रहेगा। तो जब इसकी मिनिमम वैल्यू होगी तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी, इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होती है आपके पास में four A C four A that is three seven minus B square eighty one upon क्या आएगा ट्वेल्व। ओके, तो अब इसको अपने सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो वन प्लस, तो ये आपके पास में कितना आएगा वन अपॉन थ्री, तो ये इधर क्या आएगा थ्री अपॉन ट्वेल्व, तो फोर्टी हो गया, फोर्टी। तो आपके पास में y मैक्सिमम कितना हुआ, y maximum that is forty one, तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू आपके पास में कितनी आ गई, फोर्टी वन आ गई। तो answer to this question is first one. Okay hello students, अब आगे सेवनटीन क्वेश्चन देखें बेटा आप, तो सेवनटीन क्वेश्चन में आपको दे रखा है इफ अल्फा बीटा, तो alpha is less than beta are the real roots of the equation x square minus k plus 4x plus k square minus 12 is equal to 0 such that the 4 lying in between the roots, तो 4 क्या है आपके पास में दोनों रूट्स के बीच में है, तो then number of integral values of k, तो फिर k के पूर्णांकीय मानों की संख्या ज्ञात करनी है। तो इसमें अल्फा क्या बीटा से छोटा है, तो जब चार आपके पास में दोनों रूट्स के बीच में है ना फोर, तो इसका मतलब क्या होगा, आपको सिर्फ एक ही कंडीशन लगानी है, F four is less than zero. तो ऐसा, तो इसमें आपके पास में एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या पॉजिटिव है, तो इसका ग्राफ क्या ऊपर की तरफ रहेगा ना आपके पास में, ऐसा इस टाइप का, तो फोर यहाँ पे आपके पास में बीच में आ गया इनके, तो F four will be less than zero. तो आपको सिर्फ यही कंडीशन लगानी है, तो F four less than zero, तो यहाँ पे sixteen minus four k plus four plus k square minus twelve less than zero. तो यहाँ से सिक्सटीन से सिक्सटीन कैंसिल हो जाएगा, तो क्या आएगा आपके पास में k square minus four k minus twelve less than zero. अब इसके फैक्टर करेंगे तो सिक्स और टू बनेंगे, तो आपके पास में k square minus six k plus two k minus twelve less than zero. तो के की वैल्यू आपके पास में कहां से कहां तक, माइनस टू से सिक्स के बीच में आ गए। तो आपके पास में देगा, पूछा क्या इसमें number of integral values of k, तो आपके पास में कहां से कहां तक आया, minus one zero one two three four five, तो ये आपके पास में यहाँ पे number of integral value seven हो गए। तो answer to this question is seven, तो फोर्थ ऑप्शन। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है सीक्वेंस सीरीज का है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए देखो इसमें the sum of the 27 terms of the sequence, इसके 27 टर्म्स का सम बताना आपको, 27 पदों का योगफल बताना है। तो ऊपर देखो आप थोड़े से ध्यान से देखें, अगर ऊपर जो आपके पास में सीरीज बन रही है वो क्या है, और टर्म्स की जीपी है। तो नीचे आपके पास में क्या है, फर्स्ट टर्म में वन स्क्वायर है, तो सेकंड में क्या दो टर्म्स के स्क्वायर्स का सम है, तो थर्ड में आपके पास में तीन टर्म्स के स्क्वायर्स का सम है। तो इसका अपने को पहले देखो 27 टर्म्स का सम निकालना, तो पहले अपने इसका बेटा nth term निकालते हैं। तो nth term क्या आएगा आपके पास में इसके सॉल्यूशन के लिए, तो nth term T n will be equal to, तो इसका nth term क्या होगा, three plus three five seven का nth term क्या आएगा आपके पास में, टू एन प्लस वन, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे थ्री से शुरू हो रहा है तो टू एन प्लस वन। तो इसका nth term क्या आएगा आपके पास में, one plus two square plus three square. तो nth term में लास्ट में यहाँ पे प्लस का एन स्क्वायर होगा, तो ये this is the sum of the squares of the first n natural number है, ये पहले एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योगफल है। तो आपके पास में यहाँ पे टू एन प्लस वन, ठीक है, इधर एन एन प्लस वन, तो two n plus one upon six ये रहेगा। तो यहाँ पे two n plus one cancel हो गया, तो ये आपके पास में वन अपॉन, तो, तो इसमें देखो आपके पास में सिक्स क्या ऊपर चला जाएगा, सिक्स यहाँ पे, तो अंदर क्या आ गया आपके पास में one upon n plus one. तो इसके पार्शियल फ्रैक्शन कर लेंगे, तो पहले इसमें one upon n minus one upon n plus one इस फॉर्म में लिख दिया। तो अपने को 27 टर्म्स का सम निकालना है, तो 27 टर्म का सम निकालेंगे तो आपके पास में पहले क्या आएगा, one minus one upon two plus फिर one upon two minus one upon three, तो लास्ट में आपके पास में वन अपॉन ट्वेंटी एट आएगा। उससे पहले वाले टर्म क्या आएंगे आपके पास में वन अपॉन ट्वेंटी सेवन, ये आपके पास में किसका रहेगा, प्लस का रहेगा। तो इधर आपके पास में ये सारे के सारे टर्म क्या है, बीच वाले टर्म क्या कैंसिल होते जाएंगे। तो यहाँ पे आपके पास में क्या आ गया, six into six into one minus one upon twenty eight, ठीक है। तो इधर six into twenty seven upon twenty eight, तो टू के टेबल से कटता है, तो this is eighty one upon fourteen. तो answer to this question is eighty one upon fourteen, तो थर्ड ऑप्शन। ओके, तो next question, if the sine alpha cos alpha have their geometric mean, तो साइन अल्फा और कॉस अल्फा का ज्योमेट्रिक मीन क्या है, साइन बीटा है, ठीक है। तो फिर आपको कोस टू बीटा की वैल्यू पूछी है, तो कोस टू बीटा की देखो बेटा इसमें आपके पास में sine beta is equal to, sine beta is equal to किसके बराबर है, under sine alpha cos alpha, ठीक है। स्क्वेयरिंग करेंगे तो स्क्वेयरिंग साइन स्क्वायर बीटा, तो साइन अल्फा कोस अल्फा। तो यहां से हम क्या करेंगे, साइन स्क्वायर बीटा को देखो आपको वैल्यू किसकी पूछी है, कोस टू बीटा की, तो साइन स्क्वायर बीटा को आपने क्या करेंगे, one minus cos two beta upon two के फॉर्म में लिख लेंगे, one minus cos two beta upon two, that is two sine alpha cos alpha, इस फॉर्म में आ गया। तो इसको अपने क्या लिखेंगे, साइन टू अल्फा, तो इसको one minus sine two alpha cos two beta इस फॉर्म में लिख दिया। अब क्या है, मैं साइन टू अल्फा को इसको साइन को कोस में बदल लेता हूं। तो देखो आपके पास में ऑप्शन यहाँ पे देखो two cos square pi by four plus alpha है, two sine square pi by four minus two alpha है, इस फॉर्म में है। तो देखो मैं इसको कोस में बदलता हूं तो साइन थीटा को अपने क्या लिख सकते हैं, माइनस साइन थीटा को cos pi by two plus theta इस फॉर्म में लिखेंगे। तो देखो यहाँ पे आपके पास में one plus cos pi by two plus two alpha is equal to cos two beta इस फॉर्म में आ गया। तो इसको फिर आपने आगे one plus cos two theta two cos square theta, okay. तो इसका क्या बनेगा, टू कोस स्क्वायर, इस एंगल का हाफ हो जाएगा pi by four plus alpha, तो कोस टू बीटा। तो कोस टू बीटा की वैल्यू क्या आ गई आपके पास में, two cos square pi by four plus alpha. तो option answer to this question is third one. तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखें आपके पास में यहाँ पे one plus x one plus x square ये प्रोडक्ट है, ठीक है। यहाँ पे one plus x whole power one two eight, तो इधर आपके पास में फिर दिस is equal to कहाँ से आर कहाँ से कहाँ तक वेरी कर रहा है, जीरो से लेकर एट एन माइनस वन तक। तो एन टर्म है यहाँ पे, एट एन टर्म है, एट एन टर्म। तो ऐसे फिर इधर, तो इसमें आप क्या करेंगे, पहले इसको सिंप्लीफाई करेंगे। तो इसमें सिंप्लीफाई करने के लिए इसे बेटा मैं क्या करता हूँ, वन माइनस एक्स से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देता हूँ। तो देखो सॉल्यूशन में इसके, तो वन प्लस एक्स और वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो ऐसे ये आपके पास में one plus x raise power one two eight, तो इसको वन माइनस एक्स से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, ठीक है, इस फॉर्म में। ये बराबर किसके आपके पास में, तो one x x square, last में क्या आएगा आपके पास में x raise power eight n minus one. तो ये आपके पास में how many number of terms, ये कितने टर्म्स हैं आपके पास में, एट एन टर्म्स हैं। तो इधर आपके पास में फार्मूला लगेगा इसमें वन माइनस, तो जीपी के एन टर्म्स के सम का फार्मूला आएगा। तो इसमें कॉमन रेशियो कितना है, एक्स है, तो one minus x raise power eight n, ठीक है, अपॉन वन माइनस एक्स। तो ऐसे ही इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास में ऐसे प्रोडक्ट है, इसका मल्टीप्लाई करते जाएंगे वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो फिर one plus x square one minus x square one minus x ratio four. जब इसको आप सारे को इक्विवल सबका प्रोडक्ट अगर इकट्ठा करेंगे तो आपके पास में लास्ट में देखो क्या बनेगा, ये one minus x ratio one two eight and one minus one plus x ratio one two eight upon में तो वन माइनस एक्स, तो सब में ऐसा तो जाएगा ना, इसके साथ में टर्म क्या आएगा, one minus x ratio one two eight, ठीक है। तो अब ये आपके पास में क्या आ गया, one minus x ratio two fifty six upon one minus x.
तो 1 minus x raise power eight n upon 1 minus x. अब इसको कंपेयर करें तो आपके पास में by comparing, so eight n is equal to be है 256, so n is equal to, तो ये 8 की टेबल पे आपके पास में कटेगा, तो this is 3 24 2 32, n is equal to 32 आ रहा है। ओके, अब वो पूछ रहा है, कहता है what is the sum of the digits of n, तो 5, तो 3 प्लस 2 5, तो answer to this question is fourth one. तो next question, let P Q R are the positive real number such that, P Q R क्या पॉजिटिव रियल नंबर्स हैं, ठीक है, तो 27 P Q R is greater than equal to P plus Q plus R whole cube, 3 P plus 4 Q plus 5 R is equal to 12। तो देन फिर आपको इसकी वैल्यू पूछी है, तो पी क्यू आर क्या धनात्मक वास्तविक संख्या है, इस प्रकार से उनमें ये रिलेशन दे रखा है। आपको पता है अगर अपने ए एम जी एम का कॉन्सेप्ट लगाएं बेटा, ठीक है, तो यहाँ पे तीन पॉजिटिव क्वांटिटीज हैं, उनका arithmetic mean will always be greater than equal to their geometric mean. तो मैं p plus q plus r का क्या अर्थमेटिक मीन लेता हूं, तो सॉल्यूशन में देखो इसमें क्या करेंगे, p plus q plus r upon 3, so this is greater than equal to p P Q R whole one upon three, इस तरीके से हो गया, क्लियर है। तो अब आपके पास में मैं इसका अगर क्यूब क्यूब करता हूं both sides, so we have here this is 27 P Q R, इस फॉर्म में आ गया। तो आपके पास में एक रिलेशन तो ये आया किससे, ए एम जी एम से, तो एक गिवन रिलेशन आपके पास में यहाँ पे क्या है, 27 P Q R is greater than equal to P plus Q plus R whole cube. तो आपके पास में इन दोनों रिलेशन से क्या बनेंगे, इन दोनों इनइक्वलिटी से आपके पास में ये रिलेशन मतलब एक कंक्लूजन निकलता है भाई P plus Q plus R whole cube is equal to 27 P Q R, ये दोनों बराबर होंगे। तो इसमें क्या होगा आपके पास में P plus Q plus R whole cube is equal to we have 27 P Q R, clear है। तो ए एम जी एम क्या हुआ आपके पास में बराबर हो गया। तो ए एम जी एम क्या होगा आपके पास में बराबर तभी होता है तो when all the quantities are equal. तो इसको देखो मैं फिर क्यूब रूट लगाता हूं, तो इसका मतलब क्या कंक्लूजन क्या निकला, अगर पॉजिटिव क्वांटिटीज का अगर आपके पास में ए एम जी एम इक्वल होता है तो it means all the quantities are equal. तो यहां से कंक्लूजन ये निकलता है P is equal to Q is equal to R, ये तीनों इक्वल रहेंगे। So when P is equal to Q is equal to R, यहाँ पे रखो four P four five P, so this is twelve P, twelve P is equal to twelve, so we have P is equal to one, तो P is equal to one आ गया आपके पास में। ओके, तो P is equal to Q is equal to R is equal to one, so they are all equal to one. So यहाँ पे वैल्यू डालेंगे one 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 one, so we have three, answer to this question is three. Okay, तो all are equal to one. So next question बेटा, तो next question, the sum of the terms of a sequence is, the sequence के एन टर्म्स का सम दे रखा आपको, ये गिवन है। सो then it's tenth term, इसका फिर आपको टेंथ टर्म बताना है। ओके, तो देखो आपको पता है when you are given the sum of the n terms of any sequence, so n S n is equal to n square plus three n plus two. So what is the S n minus one? तो इसका पहले अपने एन टर्म निकाल लो। सो एन टर्म निकालने के लिए फिर इसका n minus one whole square plus three n minus one plus two. तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो n square minus two n plus one plus three n minus three plus two. Okay, इस फॉर्म में करेंगे तो T n will be equal to, we have equal to T n S n minus S n minus one. Okay, तो इसको जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो n square plus three n plus two, ये तो सब्ट्रैक्ट सारा का सारा कैंसिल हो गया, तो आपके पास में बचता क्या है यहाँ पे, तो ये माइनस का इसमें क्या आएगा आपके पास में two n plus two, two n plus two. Okay, so we have to find out the n tenth term, तो टेंथ टर्म is 22, तो answer to this question is 22। तो next question, the sum of the real values of x satisfying the equation. तो आपको x की जो वैल्यूज आ रही हैं उनका सबका सम ऑफ the उन रियल वैल्यूज का सम बताना है which satisfy the this equation. Okay, तो पहले देखो आपके पास में राइट हैंड साइड में क्या है, वन है, तो वन तो ये तभी बनेगा जब आपके पास में यहाँ पर x क्या है, कुछ भी वैल्यू आए पर but this is equal to, ये x क्या जीरो नहीं होना चाहिए, और रेज टू पावर क्या है आपके पास में जीरो होना चाहिए। तो पहले तो देखो इसमें क्या करोगे, इसको जीरो के इक्वल रखो बेटा, x square minus five x plus six equal to zero, तो यहाँ पे x is equal to three and two आ गया। Okay, so when you put here x is equal to 3, so 3 raised power 0 that is 1, 2 raised power 0 is 1। तो ये आपके पास में एक तो ये बन गया। अब आपके पास में इस तरीके से हो सकता है भी यहाँ पे 1 आ जाए, 1, x की वैल्यू 1 डालोगे तो what will be this value, तो इसमें देखो x is equal to 1 रखते हो तो भी है भी यहाँ पे आपके पास में क्या बन रहा है, तो 1 रेज्ड पावर समथिंग वो भी इसको सेटिस्फाई करेगा, तो एक x is equal to 1 हो गया। अब x is equal to minus one रखते हो ना, x is equal to minus one ये ऑड नहीं बनना चाहिए, क्या इवन आ रहा है क्या? तो देखो x is equal to minus one पे माइनस वन लेना है कि नहीं लेना, तो अगर माइनस वन यहाँ पे रखोगे तो ये क्या नहीं होना चाहिए आपका, ऑड नहीं होना चाहिए। तो माइनस वन रखते हैं तो देखो आपके पास में क्या आ रहा है, इलेवन ट्वेल्व, तो ये एक सॉल्यूशन ये भी हो गया, x is equal to minus one is also satisfying it. अब देखो इसमें sum of the real values of x पूछा है satisfying the this equation that is 5, तो आपको सबका सम करेंगे तो आपके पास में आंसर क्या है, answer to this question is 5। तो next one, तो नेक्स्ट क्वेश्चन का देखो, the least value of the sum of the squares of roots of the equation. तो इसमें क्या पूछा है, the least value of the sum of the squares of the roots. तो इसके जो <coughs> रूट्स आएँगे उनके स्क्वेयर्स का सम करके उसकी लीस्ट वैल्यू, मतलब लीस्ट वैल्यू रहे तो एक ही वैल्यू बतानी है। The least value of the sum of the squares of the roots of the equation is, तो अपने अल्फा और बीटा इसके रूट सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो so its roots alpha and beta. So what is the sum? Alpha plus beta, that is a minus 2, ये हो गया। एंड अल्फा बीटा भी है, alpha beta, so minus a minus 1 इस फॉर्म में आ गया। तो अब आपको पूछा है कि इनके रूट्स के स्क्वायर्स का सम क्या लीस्ट होना चाहिए, तो what is the that least value वो पूछा है। ओके, तो आपको alpha square plus beta square, तो alpha plus beta whole square minus क्या आएगा टू अल्फा बीटा। तो यहाँ पे आपको वैल्यू डालनी है, तो अल्फा प्लस बीटा कितना आपके पास है, a minus two whole square and alpha beta भी है, ये प्लस का हो जाएगा टू ए प्लस वन, इस फॉर्म में आएगा। अब इसको सॉल्व करो आप, a square minus four a plus four, okay, and plus two a plus two, इस फॉर्म में। तो अब इसमें देखो आपके पास में क्या आ रहा है, a square minus two a, तो प्लस वन कर लें इसमें से, प्लस फाइव, ओके, तो क्या आ रहा है आपके पास में यहाँ पे, तो ये प्लस का इसमें क्या आएगा टू ए प्लस टू, तो ये आपके पास में तो माइनस प्लस का फाइव, ठीक है। So this will be a minus one whole square and plus five. तो लीस्ट वैल्यू क्या होगी when a is equal to one, तो a is equal to one पे तो फिर आपके पास में alpha square plus beta square क्या मिला आपको फाइव। तो least value of this sum of the squares of alpha square and beta square is 5. तो answer to this question is 5. Okay, next question बेटा। So L, A plus B plus C is equal to 180 degree. Okay, तो अब पूछा इसमें sec A cos B cos C sin B sin C, तो इसकी वैल्यू पूछी है तो is equal to what, simple question है। तो आपके पास में ये देखो फार्मूला किसका बना है ये इसमें, तो ये sec A तो cos B plus C है, ठीक है, मॉडुलस है इसका, ठीक है। Cos B plus C को आप क्या लिखोगे, so cos pi minus A, pi minus A, ठीक है, this is cos A, minus का cos A, तो sec A cos A, तो आंसर क्या मिला इसका 1, तो मोड है। So answer to this question is 1। Okay, so ये बेटा आपके JEE Main का पेपर का सॉल्यूशन था। ओके।